आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अपने इंस्टा अकाउंट को कुछ समय के लिए delete कैसे करें। अगर आप भी अपने इंस्टा आईडी को कुछ समय के लिए delete करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो ये कैसे करते हैं, temporary मतलब बंद कैसे कर सकते हैं कुछ समय के लिए। बहुत सारे लोगों को क्या क्या होता है कि एग्जाम आ जाता है और एग्जाम के समय में अपना इंस्टा आईडी को कुछ समय के लिए बंद करना चाहते हैं, तो आप ये अपना इंस्टा आईडी को कुछ समय के लिए मतलब बंद और delete कैसे कर सकते हैं, तो वही आज की इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना गाइस। और चलिए बताते हैं वीडियो के स्क्रीन पे पूरे डिटेल में वही। और हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए बताते हैं वीडियो के स्क्रीन पे पूरे डिटेल।
तो पहले आपको यहाँ से अपने फ़ोन में इंस्टा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इंस्टा एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ से नीचे के साइड में आपको प्रोफाइल का लोगो मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना होगा, ऊपर के साइड में देख सकते हैं थ्री लाइन का ऑप्शन मिल रहा है, थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आ चुका है। तो आपको फर्स्ट में अकाउंट सेंटर का ऑप्शन मिलेगा, अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आपको नीचे में पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको देख सकते हैं लास्ट में आपको अकाउंट ओनरशिप्स एंड कंट्रोल का एक ऑप्शन मिल रहा है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स डीएक्टिव और डिलेशन का एक ऑप्शन आ रहा है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपना आपका इंस्टा अकाउंट आएगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको यहाँ से देख सकते हैं, अब फ्रेंड्स अगर जी आप अपना अकाउंट जो इंस्टा अकाउंट कुछ समय के लिए delete करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको डीएक्टिव अकाउंट वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेना है। नहीं ऐसा नहीं कि फ्रेंड्स आप अपना अकाउंट को delete अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखें और आपका अकाउंट delete हो जाए। तो आप देख लेना फर्स्ट जो डीएक्टिव अकाउंट लिखा है उसको सिलेक्ट कर लेना फ्रेंड्स, क्योंकि अगर जी आप delete अकाउंट वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करें तो आपका अकाउंट परमानेंटली delete हो जाएगा। तो डीएक्टिव अकाउंट वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या करना होगा, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको क्या बोलेगा, आपको यहाँ से आपका इंस्टा आईडी का पासवर्ड मांग रहा है, तो आप अपना इंस्टा आईडी का पासवर्ड को पेस्ट कर देना। भूल गए तो आप यहाँ से फॉरगॉट पासवर्ड का भी ऑप्शन मिलता है। अगर ये नहीं करना चाहते तो उस पर भी मैंने एक वीडियो बना दिया है कि इंस्टा आईडी का पासवर्ड कैसे पता करें, तो जाके देख लेना, या तो आई बटन पर यहाँ मिल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ से अपना इंस्टा आईडी का पासवर्ड को पेस्ट कर देते हैं। पासवर्ड को पेस्ट कर देने के बाद फ्रेंड्स अब आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होके आ चुका है। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ से एक रीजन को सिलेक्ट करने बोल रहा है कि आप अपना अकाउंट को किस कारण से कुछ समय के लिए मतलब delete या temporary बंद करना चाहते हैं, तो आपको कोई सा भी एक रीजन को सिलेक्ट कर लेना फ्रेंड्स। जैसे मैं इस रीजन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देख सकते हैं देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आ चुका था, how to use Insta account. तो इस पर क्या करना है, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने देख सकते हैं कुछ इस तरह से पेज ओपन होकर आ चुका है, कन्फर्म temporary अकाउंट डीएक्टिव, मतलब आप आपका अकाउंट जो है कुछ समय के लिए delete हो जाएगा। तो देख सकते हैं नीचे में आपको डीएक्टिव अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। तो गाइस एक बात का याद रखना, जब भी अपना अकाउंट को लिए temporary या delete करना चाहते हैं तो आप क्या करना होगा, अगर जी फिर से उसे बाद में लॉगिन करना चाहेंगे तो आप अपना इंस्टा आईडी का पासवर्ड और यूजर नेम लिख के रख लेना फ्रेंड्स, क्योंकि वो लिख के रख लेंगे तो उसमें आपका आपका ही फ़ायदा होगा और बाद में उसे लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप अपना यूजर नेम भूल गए, पासवर्ड भूल गए, तो आप अपना इंस्टा अकाउंट को लॉगिन नहीं कर सकते फ्रेंड्स। इसीलिए आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड को कहीं लिख के रख लेना जरूर गाइस, जरूर रख लेना, क्योंकि बाद में उसी में आपको लॉगिन करने में काम आएगा। तो अब आपको क्या करना होगा, अपना अकाउंट करना होगा, अपना अकाउंट को कुछ समय के लिए डिलीट या करना चाहते हैं तो आप क्या करना होगा, डीएक्टिव अकाउंट, मतलब आपका अकाउंट डीएक्टिव हो जाएगा, कुछ समय के लिए बंद हो जाएगा। तो आपको यहाँ से जैसे डीएक्टिव अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट कुछ समय के लिए डिलीट हो जाएगा, बंद हो जाएगा और बाद में उसे फिर से आप लॉगिन कर सकते हैं गाइस। तो गाइस यही था सिंपल सा तरीका आप अपने इंस्टा आईडी को कुछ समय के लिए डिलीट करने का। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हम अपने अकाउंट को डीएक्टिव नहीं कर रहे हैं, उनको डिलीट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपको हम बता दिए क्योंकि मुझे अपना अकाउंट को डिलीट नहीं करना था। तो वीडियो यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।